Hello everyone, welcome to physics math. आज हम लोग देखने वाले हैं projectile motion का सॉल्व प्रॉब्लम। ये सेकंड पार्ट है, पार्ट वन ऑलरेडी आ चुका है, आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। वहाँ पर हम लोग बेसिक क्वेश्चन किए थे और यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन किया जाएगा और आप लोग को शॉर्टकट भी बताया जाएगा कि कैसे हम लोग कम टाइम में बड़ा कैलकुलेशन को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। आज क्वेश्चन बोल रहा है, in the equation of motion of projectile, the equation of motion of projectile is y equal to twelve x minus three by four x square. What is the range of projectile? तो रेंज में अगर हम लोग रेंज का बात करते हैं पार्टिकल का, हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट होता है वो, और उस केस में क्या होता है, वर्टिकल कंपोनेंट वेलोसिटी का वर्टिकल हाइट जीरो हो जाता है। तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी में y equal to zero put करने से आपको यहाँ का एक्स कोऑर्डिनेट और यहाँ का मिलेगा, दो वैल्यू मिलेगा, और ये जो x मिलेगा वही हो जाएगा रेंज, ये टोटल रेंज हो जाएगा x के इक्वल। तो हम लोग इसमें y को जीरो पुट कर लेते हैं, zero equal to twelve x minus three by four x square. तो अभी हम लोग यहाँ से देखेंगे सॉल्व हो गया आ जाएगा क्या वैल्यू। तो x कॉमन ले लेते हैं, twelve minus three by four x equal to zero. X का वैल्यू एक जीरो आएगा और दूसरा वैल्यू हम लोग का आएगा twelve minus three by four x equal to zero. So यहाँ से हम लोग को मिला three by four x equal to twelve. एक एक्स तो हम लोग का जीरो आया तो हम लोग साइड में एक्स को जीरो लिख दिए, ओरिजिन के लिए वो हुआ था। दूसरा हम लोग यहाँ फैक्टर मिल रहा है हम लोग को, तो देखिए यहाँ से three x equal to forty eight, so x equal to sixteen metre. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा sixteen metre, option B correct. Next question, question बोल रहा है a bomb is drop from an aeroplane moving horizontally at constant speed. If air resistance is neglected, then the bomb, option A, fall on the earth exactly below the aeroplane, second, fall on the earth behind the aeroplane, fall on the earth ahead of aeroplane, flies with aeroplane. तो देखिए जब बॉल को हम लोग एरोप्लेन से रिलीज कर देते हैं तो उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है वो कांस्टेंट रहता है। तो जो प्लेन का हॉरिजॉन्टल स्पीड था उसी स्पीड से वो फॉल हुआ है। तो जब भी प्लेन, सपोज प्लेन यहाँ पर आया तो एग्जैक्टली प्लेन के नीचे वो स्ट्राइक करेगा ग्राउंड को, exactly below, because horizontal component of the ball is same as the horizontal velocity of aeroplane. तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, falls on the earth exactly below the aeroplane, option A is correct. Next question है, a particle is projected horizontally with speed 20 meter per second from the top of a tower. After what time velocity of particle will be 45 degree?
at 45 degree angle from the initial direction of projection. तो टॉप ऑफ द टावर से प्रोजेक्ट किया गया है। देखिए इसका हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी का डायरेक्शन ये होगा और वर्टिकल वेलोसिटी इसका इंक्रीज करेगा इस डायरेक्शन में, और ये हम लोग को टोटल वेलोसिटी हो गया। इसको हम लोग बोल देते हैं वी एक्स, इसको बोल देते हैं वी वाई। क्वेश्चन बोल रहा है 45 डिग्री एंगल, बोल after what time velocity of particle will be 45 degree angle from the initial direction of projection. तो ये एंगल 45 डिग्री दे दिया है, तो ये वेलोसिटी का डायरेक्शन जो हो गया वो 45 डिग्री है, है ना, ये वेलोसिटी भी है। तो वेलोसिटी ट्रायंगल हम लोग बना लिए प्रोजेक्टाइल का। अब इसमें हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे, tan 45 degree equal to perpendicular V Y by V X. Tan 45 का वैल्यू 1 होता है, वी वाई तो क्या हो जाएगा, यू वाई जीरो था, zero plus G T divided by V X. X component of velocity 20 metre per second constant रहेगा बिकॉज एक्स डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है। तो यहाँ से हम लोग का आ गया 20 इक्वल टू जी टी। तो जी का वैल्यू 10 लेना अगर हम लोग को ले लेते हैं यहाँ से तो सिंपल हो जाएगा, टी का वैल्यू 20 by two that is 10, 20 by 10 that is 2। So 2 second के बाद पार्टिकल का वेलोसिटी 45 डिग्री हो जाएगा इनिशियल डायरेक्शन ऑफ प्रोजेक्शन से, मतलब भी का जो एंगल होगा वो हॉरिजॉन्टल से 45 डिग्री पर हो जाएगा। इसका ऑप्शन कितना, 45 डिग्री पर कितने टाइम के बाद हो जाएगा, 2 सेकेंड के बाद। Next question, a ball is projected horizontally from the top of a tower with velocity v naught. It will be moving at an angle 60 degree with the horizontal after a time, कितने टाइम के बाद? अगेन सेम क्वेश्चन है, सेम अप्रोच रहेगा हम लोग का यहाँ से, और ये हम लोग का वेलोसिटी भी है फाइनल। तो ये वी वाई इसको बोलेंगे, इसको वी एक्स बोलेंगे। अगेन वही फंडा हम लोग अप्लाई करेंगे, tan theta equal to V Y by V X. कितना एंगल बोल रहा है, 60 डिग्री बोल रहा है ये एंगल, वेलोसिटी का डायरेक्शन। तो tan 60 degree equal to V Y क्या हो जाएगा, G T because U Y zero था और वी एक्स का वैल्यू वी नॉट ले लेना हम लोग को, तो ये रूट थ्री हो जाएगा equal to G T by V naught. So T का वैल्यू यहाँ से हम लोग को मिल जाएगा root three V naught by G, root three V naught by G, जो कि ऑप्शन बी में है, बी करेक्ट हो जाएगा। Next question, figure shows four paths of a kicked ball football, ignoring the effect of air on the flight, rank the paths according to initial horizontal velocity component highest first. तो देखिए आर का जो वैल्यू होता है क्या होता है, U square sine two theta divided by G.
हम लोग आर ऐसे बोल सकते हैं, यू और यहाँ पर से टू को ले आते हैं। साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two sine theta into cos theta, तो टू को साइड कर दिए साइन थीटा और एक यहाँ पर यू कॉस थीटा ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, डिवाइडेड बाई जी। तो साइन टू थीटा होता है two sine theta into cos theta. आप लोग को अगर ट्रिगोनोमेट्री में प्रॉब्लम है तो प्लेलिस्ट में जाइए, सारा आइडेंटिटी वहाँ बता दिए हैं। Two sine theta into cos theta, तो टू इधर कर दिए, एक साइन थीटा यू के साथ ले लिए यहाँ पर और एक साइन कॉस थीटा ले लिए यू के साथ यहाँ पर, बिकॉज यू स्क्वायर है तो यू दो बार आया, तो आर का वैल्यू हो जाएगा टू और ये हो जाएगा u y. U sine theta क्या होता है, यू वाई होता है, और यू कॉस थीटा होता है u x divided by g. देखिए रेंज ऑफ यू वाई तो कांस्टेंट रहेगा, यू वाई सेम रहेगा बिकॉज यहाँ पर मैक्सिमम हाइट सबका सेम है, तो हम लोग लिखेंगे direct horizontal range proportional to u x, मतलब जिसका एक्स कंपोनेंट सबसे ज़्यादा होगा उसका हॉरिजॉन्टल रेंज सबसे ज़्यादा होगा। तो फोर का देखिए हॉरिजॉन्टल रेंज सबसे ज़्यादा है, तो फोर का एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी मतलब हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी फोर का सबसे ज़्यादा होगा। क्वेश्चन वही बोल रहा है, rank the paths according to initial horizontal velocity component highest first. Four का रेंज सबसे ज़्यादा, तो फोर का इनिशियल कंपोनेंट सबसे ज़्यादा, देन थ्री का आएगा, देन टू का आएगा, देन वन का आएगा। तो सबसे ज़्यादा four, then three, then two, then one. Option D है तो डी करेक्ट हो जाएगा। Next question, two stones having different masses m1 m2 are projected at an angle alpha and 90 minus alpha with the with same speed from same point. The ratio of their maximum heights is. अब देखिए हाइट का फॉर्मूला हम लोग लिखते हैं, क्या होता है, u square sine square theta by two g. तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर से सेम स्पीड अगर हम लोग रखेंगे, सेम स्पीड बोल दिया क्वेश्चन में, तो यू सेम रह गया, जी कांस्टेंट है, तो हाइट प्रोपोर्शनल टू क्या हो जा रहा है, साइन स्क्वायर थीटा। थीटा है angle of projection. First case में हम लोग को अल्फा लेना है एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, और सेकंड केस में 90 माइनस अल्फा। तो हम लोग यहाँ से लिखेंगे H one proportional to sine square alpha and H two proportional to sine square 90 minus alpha, because यहाँ पर थीटा की जगह अल्फा पुट करना है, अल्फा एंगल से हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं और एक बार 90 माइनस अल्फा से प्रोजेक्ट कर रहे हैं। तो H one by H two हम लोग को क्या मिलेगा, sine square alpha divided by sine ninety minus alpha cos alpha, तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर अल्फा, ये हो जाएगा क्या टेन square alpha. तो tan square alpha ratio one बोल देंगे हम लोग यहाँ से, एच वन बाई एच टू हो जाएगा tan square alpha ratio one, option D correct. Next question, the equation of trajectory of a particle is y equal to root three x minus g x square by two, the angle of projection is. तो देखिए हम लोग को कंपेयर कर लेना है इस इक्वेशन को, y equal to x tan theta minus g x square divided by two u square cos square theta. अब हम लोग कंपेयर करते हैं, देखिए यहाँ से दोनों को, x यहाँ पर भी यहाँ पर भी है, तो टेन थीटा क्या मिल गया हम लोग को यहाँ से डायरेक्ट रूट थ्री, तो थीटा कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, और यही थीटा क्या होता है एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, तो ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा सी। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, projectile is thrown upward with velocity v naught at an angle alpha to the horizontal, the change in velocity of the projectile when it strikes the same horizontal plane is. चलिए हम लोग एक डायग्राम बनाते हैं पहले प्रोजेक्टाइल का। ये हम लोग का सपोज एक्स वाई एक्सिस है, Y axis, X axis, projectile को यहाँ से फायर किया जा रहा है। तो पार्टिकल ये प्रोजेक्टाइल है, इसका इनिशियल वेलोसिटी का डायरेक्शन था ये, और जब ये स्ट्राइक किया तो इसका फाइनल वेलोसिटी हो जाएगा इस डायरेक्शन में। इसको हम लोग आगे प्रोड्यूस कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ये वी एफ का डायरेक्शन है और वी आई यहाँ पर हम लोग का था ये इनिशियल वेलोसिटी, ये हम लोग का इनिशियल वेलोसिटी का डायरेक्शन था और ये फाइनल वेलोसिटी का था। अब पार्टिकल को देखिए यहाँ पर से किस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट कर रहे हैं, वी नोट से, तो जो वी नोट से हम लोग प्रोजेक्ट करते हैं वो वी आई क्या हो गया, वी नोट। तो रूल क्या है, जिस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करते हैं सेम वेलोसिटी से स्ट्राइक करता है, तो वी एफ का भी मैग्नीट्यूड वी नोट हो जाएगा। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर ये एंगल को लेना है कितना, अल्फा, तो सिमेट्री से ये एंगल भी अल्फा हो जाएगा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा ट्रायंगल का टोटल, ये एक ट्रायंगल है तो 180 माइनस टू अल्फा हो जाएगा। हम लोग को फाइंड करना है चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, डेल्टा वी को हम लोग फाइंड करेंगे, that is V F minus V I, ये होगा। तो वेक्टर फॉर्म में है ये, तो वी डेल्टा वी क्या हो जाएगा, V final plus minus V I. तो अब ये दोनों का रिजल्टेंट हो गया बी एफ वेक्टर और माइनस बी आई वेक्टर का। तो बी आई वेक्टर तो पता था, but minus B I vector क्या होगा, इसका अपोजिट में ये वाला, ये माइनस बी आई वेक्टर होगा, माइनस बी आई वेक्टर। इसका मैग्नीट्यूड भी कितना होगा जो बी आई का था, तो हम यहाँ पर साइड में लिख दे रहे हैं, जो बी आई का मैग्नीट्यूड है वही क्या हो जाएगा, माइनस बी आई का मैग्नीट्यूड, क्योंकि डायरेक्शन चेंज हुआ है सिर्फ, और वही हो जाएगा बी एफ का मैग्नीट्यूड, और सबका मैग्नीट्यूड कितना है, वी नॉट है। अब यहाँ पर हम लोग वेक्टर रिजल्टेंट का फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। डेल्टा भी हो जाएगा square root of V F square plus V I square plus two V F V I cos 180 minus two alpha, because angle कितना है दोनों के बीच में, वी एफ, वी एफ ये वेक्टर है और माइनस वी आई इधर नीचे की तरफ है, ये एंगल 180 माइनस टू अल्फा। हम लोग वेक्टर का फॉर्मूला अप्लाई किए और इसको हम लोग और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। ये हो जाएगा कितना, V naught square plus again V naught square plus two V naught V naught cos one eighty minus two alpha होता है माइनस कॉस टू अल्फा, ये हो जाएगा माइनस साइन इधर आ जाएगा two V naught V naught cos two alpha. अब देखिए कैलकुलेशन आसान है, हम लोग यहाँ से स्क्वायर रूट के अंदर में ही कॉमन ले लेते हैं, क्या स्क्वायर रूट के अंदर हम लोग कॉमन ले लेते हैं, स्क्वायर रूट के अंदर में टू वी नॉट स्क्वायर, ये हो जाएगा one minus cos two alpha, तो ये हो जाएगा कितना, two V naught square into two sine square alpha, because one minus cos two alpha होता है क्या, one minus cos two alpha होता है sine square two sine square alpha, इसलिए हम लोग टू साइन स्क्वायर अल्फा लिख दिए। आप लोग का ट्रिगोनोमेट्री में दिक्कत हो रहा है तो प्लेलिस्ट में जाके ट्रिगोनोमेट्री रिवाइज कर सकते हैं। ये हो जाएगा सॉल्व होकर के कितना, two V naught sine alpha जब रूट से बाहर आएगा तो, जो कि ऑप्शन बी में है। और इसका डायरेक्शन देखिए, दो इक्वल वेक्टर, इसका रिजल्टेंट क्या होगा, एंगल बाइसेक्ट करेगा तो ये वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगा, डेल्टा we का डायरेक्शन हो जाएगा वर्टिकली डाउनवर्ड, दोनों का resultant in between the vector होता है तो वो ये वेक्टर और ये वेक्टर के मिडिल में आ गया और मैग्नीट्यूड हो गया two V naught sine alpha, that is two V naught sine alpha and vertically downward, जो कि ऑप्शन बी में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोल रहा है projectile is fired from ground level at an angle theta above the horizontal, the elevation angle phi of the highest point as seen from the launch point is related to theta by the relation. तो पहले हम लोग डायग्राम बनाएंगे प्रोजेक्टाइल का और उसके बाद ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए ये जो एंगल था इनिशियल एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, ये था थीटा, बट जब उसको एज सीन फ्रॉम, जब उसको क्या बोल रहा है, द एलिवेशन एंगल फाई, ये एलिवेशन एंगल हो गया प्रोजेक्टाइल का, ये वाला, इसको बोल दिया है फाई, एंगल ऑफ एलिवेशन इसी को बोलते हैं। The elevation angle phi of the highest point as seen from the launch point, यहाँ से जब हम लोग देखेंगे एलिवेशन एंगल हो जाएगा ये वाला जो कि फाई है मैक्सिमम हाइट को देखने के लिए। तो ये एच है और ये रेंज का हाफ हो जाएगा आर बाई टू, और ये इसका कुछ वेलोसिटी हम लोग यू बोल लेते हैं। हम लोग के पास फॉर्मूला है, इस ट्रायंगल को देखिए, इस ट्रायंगल में जो ये ट्रायंगल बना ओ ए और बी, इस ट्रायंगल में आप लोग लिख सकते हैं tan phi that is perpendicular, perpendicular A B है, A B divide by base O B, tan phi A B क्या हो जाएगा एच मैक्सिमम हाइट, और ओ बी हो जाएगा आर बाई टू। तो अब हम लोग यहाँ से लिखेंगे tan phi that is two H by R. H होता है हॉरिजॉन्टल रेंज, एच का फॉर्मूला क्या होता है लिख दे रहे हैं साइड में, U square sine square alpha divided by two G, और आर हो जाता है यू स्क्वायर साइन, यहाँ पर थीटा एंगल लिया तो हम लोग थीटा ले लेते हैं, नो इशू, हम लोग यहाँ पर एंगल थीटा ले लेते हैं, U square sine square theta divided by two G, और आर क्या होता है U square sine two theta by G. अब यहाँ हम लोग पुट कर लेंगे तो टू और एच का वैल्यू हम लोग का U square sine square theta by two G divided by U square sine two theta by G. तो अब हम लोग सब कुछ देख कैंसिल कर सकते हैं, इसको देखिए आसानी से कैंसिल हो जाएगा, टू टू कैंसिल, जी से जी कैंसिल, यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कैंसिल, बेसिकली ये आ गया हम लोग का साइन स्क्वायर थीटा ऊपर में है, साइन स्क्वायर थीटा और नीचे है हम लोग का साइन टू थीटा यहाँ पर।
तो ये आ गया sine square theta divide by two sine theta into cos theta. Square है, एक साइन थीटा कट जाएगा, ऊपर में एक सिर्फ एक ही साइन थीटा रहेगा और नीचे में टू कॉस थीटा रहेगा। तो ये सॉल्व होकर के आ गया one by two tan theta. So this is one by two tan theta. तो फाइनली हम लोग का टेन फाइव कितना मिल गया, टेन फाइव मिल गया one by two tan theta. Tan phi is one by two tan theta, so option C is correct. तो ये था आज का कुछ क्वेश्चन, और एक पार्ट हम लाएंगे यहाँ पर प्रोजेक्टाइल का, या आ चुका होगा आप लोग जिस टाइम में देख रहे हैं, आप लिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, शायद आ गया होगा। उस पार्ट में और भी ट्रिकी क्वेश्चन लाएंगे और उससे आगे कुछ पॉसिबल ही नहीं है। जो ट्रिकी क्वेश्चन यहाँ डिस्कस किया जाएगा that is the end of your projectile motion. तो उसको अच्छे से देखिए और सारा वीडियो को रिवाइज करिए। मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.